जो हर चीज सही करता है, वो एक बदसूरत अंसान मन जाता है। जब आप ठिक ठाक रूप से संतुलित और स्पष्ठ हों और खुश हों, ना कि किसी चीज से परेशान हों, तब कोई निर्णें लीजे और अपना जीवन उसमें लगाईए। कुछ शांदार होगा। मेरा प्रश्ण ये है कि, जब हम निर्णे लेते हैं, तो हमेशा एक सही निर्णे होता है और एक गलत। निर्णे सही था या गलत ये बाद में ही पता चलता है। मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा निर्णे सही था, या मैं सही निर्णे ले रहा हूँ या गलत। लेकिन आप प्रश्ण क्यूं कॉपी कर रहे हैं? वो मेरे दिमाग में था, तो मैंने लिख दिया. नहीं, नहीं, मेरी परिक्षाओं में कभी इतनी रूची नहीं थी, तो मुझे फर्क नहीं पड़ता था. लेकिन मैंने देखा जब मैं कॉलेज में था, बहुत से लोग अपनी आस्तीम में यहाँ, वहाँ, हर जगा लिख कर लाते थे, और हर तरह की परचियां वगएरा, लेकिन वे सभी उत्तर कॉपी करते थे. प्रश्ण आप तभी कॉपी करते हैं? नहीं, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, क्योंकि यह चीज हर जगा है. क्योंकि आप अपने भीतर इतना संघर्ष पैदा कर लेते हैं, हर छोटी चीज के बारे में, कि आप सोचते हैं कि आप हमेशा कुछ गलत कर देंगे, कुछ गलत हो जाएगा, कुछ गलत हो जाएगा ठीक है, खुशी-खुशी कुछ गलत कीजिए, ये ठीक है कोई नहीं जानता कि वे सही काम कर रहे हैं या गलत क्या वे जानते हैं, सौप्रतिशत? नहीं तो खुद को जादा परिशान मन कीजे कि क्या ये सही है, क्या ये गलत है, बस जब आप कुछ करें तो ये देखिए, क्या इससे मुझे और मेरे आसपास के लोगों को खुशाली मिलेगी, आपके लिए बस यही महतुपून होना चाहिए, जो लोग सोचते हैं वे हमेशा सही ह वे भयानक लोग हैं, ऐसा करने से तानाशा पैदा होते हैं, मैं हमेशा सही होता हूँ, मैंने जीवन में सभी सही निरने लिए, ये तानाशा है, ये इनसान नहीं है, जो हर चीज सही करता है, वो एक बदसूरत इनसान बन जाता है, आपको सही चीजें करने की ज़रूरत न या गलत कौन तैय करेगा? अगर ये सभी को खुशाली देता है, तो ये सही है, है न? कोई तैय नहीं कर सकता कि सही क्या है और गलत क्या है, क्यूंकि हजारों सालों से लोग उन्हीं चीजों पर बहस करते रहें, और कोई भी निशकर्ज तक नहीं पहुचा है, कि सही क्या है और गलत क्या है? और जिन लोगों को विश्वास है कि वे सही चीज़ें कर रहें, उन्होंने हमेशा एक दूसरे के लिए सबसे भयंकर चीज़ें की हैं, हमेशा. तो सही और गलत देखने के बजाए, जो उस नैतिकता का परिनाम है, जिसमें आप विश्वास करते हैं, आप अपने भीतर मानवता को क्यों नहीं जगाते, आप एक जीवित मानवता क्यों नहीं बनते, मानवता का मतलब बस ये है, हमने इसी के बारे में अभी बात की, पशु प्रकृति का मतलब है सीमाएं बनाना, इंसानी प्रकृती का मतलब है सीमाओं को फैलाना या हर किसी को अपनी सीमाओं में शामिल करना, क्योंकि यही स्वभाविक चाहत है, आप जहां भी हैं आप उससे जादा कुछ बनना चाहते हैं, यह क्यों है, यह इसलिए है, क्योंकि आपकी बुद्धि ऐस इस तर पर पहुँच गई है, जहां इसे सीमाओं पसंद नहीं, यह फैलना चाहती है, यही इंसानी प्रकृती है, इंसानी प्रकृती कुद्रती रूप से सम्मिलित करती है, पशु प्रकृती अलग करती है, वो सीमाओं तै करना चाहती है, तो सही और गलत की सीमाओं में ह हर कोई गलत लगेगा. देखे इसे इमानदारी से देखे. ज्यादातर लोग इस्थिती में हैं. उनके अलावा हर कोई कहीं न कहीं गलती कर रहा है. अगर सभी गलत हैं और सिर्फ आप ही सही हैं, तो ये पागलपन का संकेत है. ये सही होने का संकेत नहीं है. तो अपना समय सही निर्णें और गलत निर्णें में मत गमाईए. जब आप ठिक ठाक रूप से संतुलित और स्पष्ठ हों और खुश हों, ना कि किसी चीज से परेशान हों, तब कोई निर्णें लीजे और अपना जीवन उसमें लगाईए. कुछ शांदार होगा, शायद आप सही चीज न करें, पर शायद आप एक महान चीज करें, आप शायद एक शांदार काम करें, इतना काफी है. मैं कितनी दूर जाओंगा, क्या होगा? ये बहुत सी चीजों पर निर्भर करता हैं. आपकी बुद्धी, आपकी एक्षमता और वो समय जिसमें आप जी रहे हैं. आपको आज के समय को अंदेखा नहीं करना चाहिए. इतिहास के अलग-अलग समय में, अलग-अलग चीजें के बाद होगी. लेकिन हमने जो भी अपने जीवन में किया, वो हमने पूरी भागीदारी से किया. क्योंकि जीवन भागीदारी में ही है, जीवन सही होने में नहीं है. आपकी भागीदारी में रुकावट नहीं आनी चाहिए. जो भी आप करें, ये देखिए कि इसमें सभी की खुशाली कैसे शामिल है अगर आप सब को खुद में शामिल करते हैं और भागीदारी दिखाते हैं तो ये ठीक है क्या मैं सही हूँ या गलत सही या गलत अपने जीवन के आँखरी दिन तक आप ये वाकई तैय नहीं कर सकते कि सही क्या है और गलत क्या है क्योंकि हमेशा कुछ आने लोग होंगे जो कहेंगे ये गलत है है ना